अगर आप मंथली बेसिस पे Budgeting नहीं कर रहे हो या अगर आप मंथली बेसिस पे टेन टू थर्टी परसेंट तक अपना पैसा सेव या इन्वेस्ट नहीं कर रहे हो, आपको हेलो नमस्ते paycheck प्रोज, मैं हूं manissh ahuuja और ये है Paycheck to Profit India का पहला ऑनलाइन प्लेटफॉर्म जो आपके साथ बात करता है आपके ही financial freedom के बारे में। इस महीने मैंने जो पहले दो videos बनाए हैं उसमें मैंने आपके साथ बात की है कि क्यों आपको एक बजट बनाना चाहिए और कैसे एक बजट आपको लॉन्ग टर्म में हेल्प करेगा। तो अगर आपने वो videos नहीं देखे हैं तो प्लीज़ उन videos को चेक कर लीजिए। इस video में मैं आपके साथ बात करूंगा कि कैसे एक बजट बनाया जाए, आपको एक बजट एग्जैक्टली बनाना कैसे है ताकि आप मंथली बेसिस पे उसे रिकॉर्ड कर सकें, आप सारे एक्सपेंसेस को अच्छे से उसमें मैनेज कर सकें और उसका आप लॉन्ग टर्म में फ़ायदा उठा सकें। काफ़ी लोगों को ये सोचकर बहुत कॉम्प्लिकेटेड प्रोसीजर लगता होगा, बट मैं आपको एक आश्वासन देता हूँ कि ये बहुत ईजी प्रोसीजर है। तो इसके बारे में जल्द से जल्द बात करते हैं और ताकि आपको इसके बारे में समझ में आ सके। तो समझ लीजिए आपको जो मंथली paycheck मिलता है वो आपका टोटल मंथली paycheck है। उसमें से सबसे पहले तो आपको अपना टैक्स कंपोनेंट निकालना है। उसके बाद जो आपको एक अमाउंट मिलेगा वो होता है आपका मंथली इनकम। इस मंथली इनकम में से आपको एक एक करके अपने सारे एसेंशियल खर्चे निकालने हैं, जैसे कि आपका रेंट, बच्चों के स्कूल की फीस, आपके महीने का हर महीने का पेट्रोल का खर्चा, गाड़ी का खर्चा, लाइट बिल्स, बाकी सारे घर के सब्जी तरकारी के बिल्स, बेसिकली आपके सारे खर्चे जो आप हर महीने करते हो वो आपको निकाल लेने हैं ताकि आपको मालूम पड़े कि आपके पास जो टोटल कंपोनेंट बचता है वो कितना है। उस कंपोनेंट से आपको अपने investments मैनेज करने हैं, आपको अपने ऊपर के खर्चे मैनेज करने हैं, जैसे आपका ट्रैवल एक्सपेंसेस हो गया, या जब आप अपनी फैमिली के साथ बाहर जाते हो तो जो खर्चे होते हैं, मॉल के खर्चे होते हैं, वो सारे आपके मंथली खर्चे नहीं है, वो आप अपने हिसाब से खर्च करते हो। आइडियली आपके टोटल सैलरी में से टेन टू थर्टी परसेंट के बीच का अमाउंट आपके investments की तरफ जाना चाहिए। अगर आप मंथली बेसिस पे Budgeting नहीं कर रहे हो या अगर आप मंथली बेसिस पे टेन टू थर्टी परसेंट तक अपना पैसा सेव या इन्वेस्ट नहीं कर रहे हो, आपको सबसे पहली बात Budgeting जल्द से जल्द शुरू कर देनी चाहिए। और दूसरी और बहुत इंपॉर्टेंट बात, हो सकता है कि आपको financial freedom के बारे में या अपने पैसों को मैनेज करने के बारे में हेल्प लेने की ज़रूरत पड़े। अपने लिए कोच ढूंढिए, थोड़े बुक्स पढ़िए, ऐसे videos देखिए ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिल सके कि आप अपने पैसों को अच्छे से कैसे मैनेज कर सकते हो। अगर आपको Budgeting को लेकर या अपने फाइनेंसेस को लेकर, पैसों को लेकर कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट्स में ज़रूर पूछे या आप मेरे साथ डायरेक्टली social media पे भी कनेक्ट कर सकते हैं। अगर आप मेरा video पहली बार देख रहे हैं तो मैं आशा करता हूं आपको ये video पसंद आया होगा। अगर आपको ये video पसंद आया है तो प्लीज़ इस video को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए या मेरे पेज को फॉलो कीजिए। और मेरी आपसे दरख्वास्त रहेगी कि प्लीज़ इस video को आप अपने social media चैनल्स पे शेयर करें। मैं चाहता हूँ ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये videos देखें और अपने financial freedom के बारे में, अपने investments के बारे में, अपने पैसों के बारे में सीखें और अपना इन्वेस्टमेंट ग्रो कर कर अपना financial freedom पा सके। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी आने वाले अगले video में। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए, अपने चाहने वालों का ध्यान दीजिए और खुश रहिए। कचिंग।